तो OneUI 6.1 Updates को लेकर यार काफी सारे लोग वेड कर रहे हैं और अलगअलगी स्मार्टफोन को लेकर बहुत सारे कमेंट्सार obsess रहे हैं कि हमारे स्मार्टफोन में update कब आएगा, हमारे असे स्मार्टफोन में update कब आएगा तो finally एक news निकल कर आई है 1UA 6.1 अपडेट की रोल आउट को लेकर जिसमें A-Series के कुछ स्मार्टफोन है और S-Series के भी कुछ स्मार्टफोन से जिसमें मई 2024 मतलब इसी मन्त में अपडेट रोल आउट किया जा सकता है अब वो कौन-कौन से स्मार्टफोन से उनके बारे में तो आगे बात करेंगे लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं अगर आप मुझे फोलो करते हैं तो मैंने लास्ट दो वीडियो में आपको बताया था कि Samsung ने 1UA 6.1 का जो अपडेट है उसे S21 Series, S22 Series और Fold और Flip Series के कुछ स्मार्टफोन को South Korea में रोल आउट कर दिया था लेकिन S22 Series में लोक स्क्रीन में कुछ बग्स आ रहे थे और ओटोरी स्टार्ट को लेकर कुछ बग्स आ रहे थे जिसकी मज़े से Samsung ने S22 का 1UA 6.1 का जो अपडेट है उसे होल्ड कर दिया था और अब न्यूज निकल कर आ रहे ही कि Samsung S22 Series के लिए 1UA 6.1 Update को बहुत ही जल्दी रिज्यूम कर सकता है क्योंकि S22 Series के 1UA 6.1 Update को लेकर जो टेस्ट बिल है वो सामने आ रहे हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 1UA 6.1 Update के टेस्ट बिल S22 Series के लिए Samsung टेस्ट कर रहा है इसका मतलब जो अपडेट है वो बहुत ही जल्दी रिज्यूम हो सकता है तो एक बार Samsung S22 Series के लिए Update को रोल आउट कर देगा उसके बाद में काफी ज़्यादा चांसेश है कि जिन्हें इसी मन्त में Update रोल आउट किया जा सकता है उस लिस्ट की बात करें तो यहाँ पर Samsung के वो कौन-कौन से Smartphone से जिसमें 1UA 6.1 का जो Update है वो इसी मन्त माई के मन्त में मतलब end of the माई से पहले-पहले रोल आउट किया जा सकता है तो यहाँ पर आप देख सकते है Samsung की ये सारे Smartphones है जिनमें 6 से लेकर 15 माई के बीच में 1UA 6.1 का जो Update है वो रोल आउट हो सकता है अब Update देखे पहले हो सकता है डिरेटली इंडिया में रोल आउट नहीं होगा पहले अपनी Home Country South Korea में रोल आउट होगा उसके बाद में जैसे ही एक बार Update रोल आउट हो जाएगा चार से पास दिन या अल्मोस्ट एक विक के अंदर-अंदर Update इंडिया में भी रोल आउट हो सकता है तो यहाँ पर आप देख सकते है S21 Series जिसमें S21 FE भी इंक्लूडेड है S21 FE का Exynos और Snapdragon दोनों ही वेरेंट्स यहाँ पर इंक्लूडेड है साथी Galaxy Z Fold and Z Flip 4 और 3 अब यहाँ पर A Series के दो स्मार्टफोन से जिसमें A54 और A53 दो स्मार्टफोन से जिन्हें One UI 6.1 का जो अपडेट है वो 6 मैं से 15 मैं तक रोल आउट किया जा सकता है उसके बाद में Galaxy S22 सीरीज को भी इसी मन्त में अपडेट मिल सकता है तो एक बार One UI 6.1 का अपडेट S22 सीरीज के लिए रिज्यूम हो जाएगा और एक बार इंडिया में जैसे ही रोल आउट होगा वेसे ही Samsung अपनी दूसरी स्मार्टफोन सीरीज को भी One UI 6.1 का जो अपडेट है उसे रोल आउट करना स्टार्ट कर देगा तो यार फिलाल तो यही सब कुछ निउज निकल कर आई है आगे से Samsung के किसी भी स्मार्टफोन में One UI 6.1 की रोल आउट को लेकर या फिर किसी और निउज को लेकर कोई भी information आती है तो यहाँ पर आपको उसकी detailed video definitely से मिल जाएगी तो यह उसके लिए चैनल को subscribe करके bell icon को जरूर से press करके रखना क्योंकि आगे आने वाली videos आप miss नहीं करेंगे जैसे ही update आएगा यहाँ पर मैं आपको